बुद्धवार की देर रात गुलदान ने एक बाइक सवाई युवक पर हमला बोलते हुए उसे घाय कर दिया। घायल युवक को इलाज के लिए रामनगर के सरकारी अस्पताल में भट्ती कराया गया। बुद्धवार की रात रामनगर वन प्रभाग तराई पश्चिमी के अंतरगत पढ़ने वाले ज्वाला वन छेत्र निवासी असलम गुजर देरात अपने एक अन्य साथी मुहमद उमर के साथ बाइक से वनना खेडा से दवाई लेकर वापस अपने घर आ रहा था। इसी पीच रास्ते में अचानक एक गुलदान ने उन पर हमला बोल दिया। मही गटना की जानकारी मिलने के बाद वन विभाग के अधिकारी भी अस्पताल पहुंचे और उन्होंने घायल के बारे में जानकारी हासिल की। हम गयते पन्नागिडा दवाई लेने तो रास्ते में हमें बाग ने जपता मारा और साथ में भाईया दे हमारे तो मेरी टांग में मारा जपता तो करीब 50 मिटर हमारे पीछे दोड लगाई। तो फिर हमने हला किया तो बाग फिर साथ में भूचे वहीं मामले में तराई पश्चिमी के डिएफो प्रकाश आरिया ने बताया कि हमारे जौालावन छेत्र में हमारे द्वारा वन विभाग को लौट दिया हुआ है जहां उसके कटान का कारे चल रहा है जहां पर कुछ ल पर उच्छेत्र में गस्त बड़ा दी गई है साथी लोगों को सचेत्र रहने के लिए कहा गया है जौलावन छेत्र है हमारा जौलावन में हमारा एक बनिकम को हमारी लौट दी हुई है लौट में काम चल रहा था तो वहीं पर कुछ लेवर से कुछ आत्मी थे जो की किया है उसके वाद अमला करके वो भाग गया एक्दम वहां पर रुका नहीं है तो देखने बांकि लोगों को अलर्ट कर दिया कि वही कुल्दार के एक्दम सामने ना जाएं और अगर कहीं कोई दिखता तो इस तरह से ग्रूप में रहें ऐसा नहों कि दुबारा कोई गट कि दुबार कोई दिखता तो